Hello friends, welcome back to own channel stock market funda में। अब यहाँ पे बात करने जाए अगले पॉइंट के बारे में। सी मेंबर्स पार्ट वन रख दिया होगा, नहीं देखा है जाके जरूर देखेगा, इंपॉर्टेंट पॉइंट्स बताए हैं। और मेंबर्स क्रूड ऑयल की पार्ट टू के स्ट्रेटेजी जाके देखिए, काफी प्रॉफिटेबल है, 99% सक्सेस रेशियो है। और एक गारंटी के साथ मैं आपको फिर से बताना चाहूंगा जो पार्ट वन में बोला था कि एटलीस्ट मान लो आपको यहाँ पे बैंक निफ्टी समझ में है कि नहीं आए, स्टॉक ऑप्शन समझ में है कि नहीं आए, लेकिन ये क्रूड ऑयल की मेरी स्ट्रेटेजी आपको प्रॉफिट देके जा सकती है। 99% का सक्सेस रेशियो है, ठीक है। आप बैंक निफ्टी के ट्रेडर बने के ना बने, निफ्टी के ट्रेडर बने के ना बने, लेकिन क्रूड ऑयल के डेफिनेटली ट्रेडर बन सकते हैं। ओके, ये दोस्तों मैं गारंटी के साथ बोल सकता हूँ। तो जाके देखिए, मैंने अभी यहाँ पे हाल ही में छोटा सा ट्रेड किया था, क्विक प्रॉफिट ट्रेड किया था, काफी अच्छा प्रॉफिट हुआ था, ठीक है। आप देख सकते हैं सिर्फ एक मिनट का ट्रेड था और काफी अच्छा प्रॉफिट भी हुआ। तो जाके देखिए, आपको बहुत काम आएगी, ठीक है। चलिए फटाफट बात करें यहाँ पे इंपॉर्टेंट पॉइंट्स। अब मेंबर्स ध्यान से सुनिएगा, फिर से बताना चाहूंगा, इस वीडियो का मकसद है कि स्टॉक में जो न्यूज है उसकी वजह से आपको क्या करना है वो मैं आपको समझाता हूं, ठीक है। ग्लोबल न्यूज क्या चल रही है वो आपको समझाने की कोशिश करता हूं, और शॉर्ट टर्म लॉन्ग टर्म में क्या करना है वो अपडेट करता हूं। बाकी आप पे डिपेंड हो जाता है आपको क्या करना है। ओके, तो फटाफट यहाँ पे पॉइंट ले लेते हैं। सबसे पहला पॉइंट हो जाता है एफआई का डेटा। एफआई के data day by day members यहाँ पे बिग आते हुए दिखाई दी है। कल सात से साढ़े सात हजार करोड़ की बिकवाली की थी, आज आठ हजार करोड़ की बिकवाली है। ऐसा मेंबर्स लग रहा है कि यहाँ पे एफआई इंडिया में रहना नहीं चाहते। एक मेंबर्स एक बताना चाहूंगा, आखिरी पॉइंट है, ध्यान से सुनिएगा कि ये मेरे हिसाब से एक रिकॉर्ड है पिछले पांच से दस साल का कि एफआई ने कंटिन्यूसली इतनी बड़ी सेलिंग की है। ओके, कंटिन्यूसली छह महीने से ज्यादा हो चुके हैं, एक भी ऐसा अभी डे नहीं गया है पिछले एक या दो महीने के अंदर जहां पे एफआई ने खरीदारी की है, ठीक है। कंटिन्यूसली सेलिंग है और ये काफी बड़ा नंबर यहाँ पे, अ, 2022 के अंदर आ चुका है। ओके, तो अभी भी मार्केट के सेंटीमेंट नेगेटिव है, तो बहुत सारे पूछ रहे थे कि सर नल्ला पुल बैक है। सी अभी तो नल्ला पुल बैक ही आप कंसिडर कर सकते हैं, ठीक है, ये नल्ला पुल बैक है। तो अभी यहाँ पे खरीदारी करने की कोशिश बिल्कुल भी मत करना, अगर करना ही है तो बैंक निफ्टी के अंदर कर सकते हैं जो मैं आपको समझाया था, ठीक है। थोड़ा बहुत बैंक निफ्टी के अंदर कुछ क्वांटिटी ऐड कर सकते हैं। ओके, ये एक लॉजिक ध्यान में रखिएगा। सेकेंड पॉइंट हो जाता है कि यहाँ पे सर रशिया और यूक्रेन की न्यूज क्या है। तो मेंबर्स आपको पहले तो ये समझना है कि रशिया यूक्रेन की वार अभी भी कंटिन्यू है, कंटिन्यूसली वन साइड से बातचीत है और कंटिन्यूसली सेकंड साइड से फाइटिंग चल रही है, यानी कि वार चल रही है। ओके, तो डेटा अभी भी नेगेटिव है ग्लोबल मार्केट के, और अभी तो मेंबर्स डेटा और नेगेटिव आना स्टार्ट हो चुके हैं। सी ध्यान से देखो, यहाँ पे देखो, यहाँ पे यूएस में ऑयल इंपोर्ट यहाँ पे बैन करना स्टार्ट कर दिया है। रशिया से जो भी ऑयल आएगा वो यहाँ पे यूएस बैन करने वाले हैं। ओके, ये कुछ नेगेटिव पॉइंट्स है, इसकी वजह से क्रूड ऑयल की प्राइसेस देखो, यहाँ पे क्रूड ऑयल की प्राइसेस ऑल टाइम हाई फिर से टच करने वाले हैं। तो मेंबर्स टोटली नेगेटिव है, और अगर ये टच हुआ ऊपर साइड पे तो पेट्रोल डीजल सीएनजी सभी प्राइस बढ़ने वाले हैं, कमोडिटी प्राइस बढ़ने वाले हैं, और मेंबर्स इसकी वजह से इन्फ्लेशन बढ़ेगा और हमारा रूपी डेप्रिशिएट होगा।
ओके, तो सभी कंपनीज के मार्जिन में इंपैक्ट होने वाला है डायरेक्टली और इनडायरेक्टली। तो ये मेंबर्स नेगेटिव न्यूज़ है, इसकी वजह से मार्केट आप देखोगे तो थोड़ा सा गैप डाउन आपको दिखाई दे रहा है, समझ रहे हो? ओके, तो ये एक बड़ा लॉजिक है जो आपको फोकस करना है। अब थर्ड इंपॉर्टेंट पॉइंट हो जाते हैं मेंबर्स की यहाँ पे इंटरनेशनल फ्लाइट रिज्यूम होने वाली है। अब ध्यान से सुनना, बहुत सारे पूछ रहे थे कि सर SpiceJet होल्ड करूं या बेच दूं। एक मेंबर्स सी ध्यान से सुनना, SpiceJet अभी होल्ड करना, लेकिन एक लॉजिक ध्यान में रखना कि 100 के आसपास जाता है प्रॉफिट बुक कर लेना, एग्जिट कर लेना। ऐसा मत सोचना कि मल्टी ईयर ब्रेकआउट है ये चांद फाड़ के ऊपर जाएगा, नहीं जाएगा, ये मैं गारंटी के साथ बोलूंगा। पता है क्यों? क्योंकि मेंबर्स बड़े प्लेयर्स का पैटर्न होते हैं, पैटर्न आप नहीं समझते, हम समझते हैं, पैटर्न आप नहीं समझते, हम समझते हैं, ठीक है। मैंने मेंबर्स बहुत बार देखा है SpiceJet हमेशा ऑल टाइम हाई के आसपास आता है, वहां से प्रॉफिट बुकिंग कर लेता है, ठीक है। तो आपको क्या करना है, SpiceJet डेफिनेटली यहाँ पे ऑल टाइम हाई के आसपास आएगा, 100 के आसपास आएगा, लेकिन आपको एग्जिट करने का सोचना है, वो ध्यान में रखिए, ठीक है। अभी के लिए न्यूज़ पॉजिटिव है, स्टॉक ऊपर जाएगा, लेकिन मेरी सबसे अगर मुझसे पूछे सर क्या एवरेज करूं, थोड़ी सी क्वांटिटी एवरेज कर सकते हैं, 45 का स्टॉप लॉस रखना स्ट्रिक्टली बेसिस पे, और एवरेज थोड़ी कर सकते हैं, और स्टॉक 98 99 के आसपास जाता है एक या डेढ़ साल के अंदर तो स्टॉक को प्रॉफिट बुक कर सकते हैं। लेकिन अभी शॉर्ट टर्म में हंड्रेड के, हंड्रेड के जो सपने हैं स्टॉक में वो मत देखिएगा क्लियर कट बेसिस पे, ठीक है। इतना बड़ा बाउंस बैक नहीं आएगा। और यस मेंबर्स, इसकी वजह से यहाँ पे इंडिगो को भी बेनिफिट हो सकता है, इंडिगो भी कल ऊपर जा सकता है। अब सबसे बड़ा इंपॉर्टेंट पॉइंट्स आ जाता है सर NAZARA में क्या करना चाहिए। NAZARA सर हम लोग अटक चुके हैं, आपको भी one of the hot favourite था, काफी अच्छी मोमेंटम के थे, ये स्टॉक बहुत ही ऊपर गया था, लेकिन बाद में सडन फॉल आ गया था। तो अभी सर NAZARA में क्या करना चाहिए? अब मेंबर्स NAZARA देखोगे तो यहाँ पे गेमिंग पार्टनर यहाँ पे पर्टिकुलर के साथ होता हुआ दिखाई दिया, इसकी वजह से स्टॉक एक परसेंट ऊपर गया था, यानी कि आप देख सकते हैं पार्टनरशिप की है किसी के साथ। ओके, तो सर ये NAZARA के लिए पॉजिटिव है नेगेटिव? मेंबर्स NAZARA के लिए पॉजिटिव है, लेकिन इसके लिए स्टॉक इतना ऊपर नहीं जाएगा। ओके, लेकिन सर अगर मुझसे पूछे सर क्या मैं एवरेज करूं, मेंबर्स स्टॉक का सपोर्ट तो आ चुका है, लेकिन अभी वार की न्यूज़ का थोड़ा वेट कर लीजिए, जब तक खत्म नहीं हो जाती या एफआई के डेटा थोड़े पॉजिटिव आना स्टार्ट नहीं हो जाते तब तक स्टॉक को एवरेज मत करना। ओके, लेकिन मुझसे पूछे सर क्या और नीचे जाएगा, चांसेस तो कम है और नीचे जाएगा, सपोर्ट ही है, थोड़ा वेट कर लो, पेशेंस रखो, स्टॉक में प्रॉफिट बुकिंग, माफ कीजिएगा ऊपर जरूर जा सकता है। और मेंबर्स एक बात ध्यान में रखिएगा, मैंने बहुत देखा है फॉलिंग मार्केट में पब्लिक पेशेंस नहीं रखती है। सीरियस नोट पे मेंबर्स थोड़ा सा पेशेंस रखो, आप एक्सपीरियंस नहीं है, हम लोग हैं, ठीक है। आपको ऐसे मार्केट के अंदर पेशेंस एक बार रखना सीख गए ना तो आपको प्रॉफिट मिलेगा। ये ध्यान में रखो कि दूसरे सभी स्टॉक आईटीसी नहीं है, आपको पाँच छः साल आपको वेट नहीं करना है, पाँच छः साल आपका पेशेंट टेस्ट नहीं करेगा, ओके, ये NAZARA हो गया, I T, L N T, माफ कीजिएगा, एल टी टी एस हो गया, या, आ, कोई भी एबीसी स्टॉक हो गए। ओके, कोई भी एबीसी स्टॉक, सभी स्टॉक ऊपर जाते हैं सिवाय आईटीसी के। लेकिन आपको ध्यान में क्या रखना है, अभी थोड़ा मार्केट पेशेंस टेस्ट कर रहा है। एफ आई प्लेयर्स हमेशा ऐसा ही करते हैं, रिटेल इन्वेस्टर को एग्जिट करवाते हैं। क्यों? क्योंकि वो लोग mutual fund S I P start करें। ओके, ये सब एक गेम होती है, एक बड़े इंटरनेशनल लेवल पे गेम होती है, आप नहीं समझते, हम लोग समझते हैं, ठीक है। तो बिल्कुल भी सीरियस नोट पे पैनिक मत करना, ओके। और अभी लॉस में तो बिल्कुल भी मत बेचना। अगला पॉइंट हो जाता है ASHOK LEYLAND। ASHOK LEYLAND 22% यहाँ पे फॉल करता हुआ दिखाई दिया एक वीक के अंदर, क्योंकि मार्जिन कॉन्ट्रैक्ट हुए हैं। मैं बस पहले ही बोला था कि ASHOK LEYLAND को एग्जिट कर लेना, किसी के पास है, पहले आपको अपडेट कर दिया था। अभी इसको एवरेज बिल्कुल भी मत करना। स्टॉक का एवरेज लेवल कहाँ पे वो मैं बताता हूँ, ठीक है। सी ध्यान से देखना, स्टॉक का एवरेज लेवल है 75। सर क्या आएगा 75? डेफिनेटली यस, कुछ ही दिनों के अंदर ये आ जाएगा या कुछ ही महीनों के अंदर ये स्टॉक आ जाएगा। 75 के आसपास ऐड कीजिए, एक या दो साल रखिए, स्टॉक 150 जरूर टच करेगा, ठीक है, वहां पे प्रॉफिट बुक कर सकते हैं, ओके। लेकिन ये स्टॉक नीचे जरूर आएगा, वो ध्यान में रखिए। अब सबसे बड़ा पॉइंट, सर हिंद को ऊपर चलेगा कि नहीं चलेगा? सर क्या ये अगला आईटीसी बन चुका है, क्या प्रॉफिट देगा कि नहीं देगा? अब मैं बस ध्यान से सुनेगा, कमोडिटी प्राइसेस बूम कर चुके हैं, ठीक है, इसकी वजह से माना यह जा रहा है कि हिंद COPPER, एनटीपीसी, एनएमडीसी 30% की रैली करने वाले हैं, ओके। और मैं बस मैंने आज ही न्यूज सुनी थी कि यहाँ पे निकल के प्राइसेस वन डे के अंदर 100% टच कर चुके हैं, 100% यानी कि डबल हो चुके थे, ओके। तो आप देखोगे तो यहाँ पे हिंद COPPER का स्टॉक काफी अच्छी मोमेंटम आज कर रहा था। मैं आपको कुछ बताना चाहूंगा हिंद COPPER के बारे में। सी देखो, आज काफी अच्छी ऊपर भी गया था, लेकिन स्टॉक बाद में फॉल करता हुआ दिखाई दिया। तो स्टॉक सर कहां तक जा सकता है, क्या ऊपर ये जा सकता है कि नहीं जा सकता? मेंबर्स अभी स्टॉक में डेफिनेटली टेम्पररी बेसिस पे यहाँ पे एक रेजिस्टेंस है, स्टॉक थोड़ा टाइम स्पेंड करा है, जैसे ही यहाँ पे 160 ब्रेक करेगा स्टॉक 200 तक जा सकता है, ओके। हिंडलको गया, फिर दूसरा एबीसी स्टॉक गए, तो ये भी जरूर जाएगा। थोड़ा ही आपको पेशेंस रखना है, स्टॉक एक बॉटम आउट ही बना रहा है, ठीक है। स्टॉक का 100 रुपीज का बॉटम है, वो बॉटम ही बना रहा है, ओके। एक बार ये रेंज ब्रेक कर दिए स्टॉक 200 नहीं, 250 नहीं, 300 प्लस जा सकता है, ठीक है। तो डेफिनेटली आने वाला क्वार्टर रिजल्ट ही बता देगा स्टॉक कहां तक जाएगा। मेरे हिसाब से आने वाला क्वार्टर रिजल्ट शायद पॉजिटिव रह सकता है स्टॉक के लिए, और जैसे ही अपडेट मिल गई बड़े प्लेयर्स को तो स्टॉक रन करना स्टार्ट कर देगा। आपको स्टॉक को सिर्फ वॉच लिस्ट पे रखना है। 160 को क्रॉस किया यानी कि बड़े प्लेयर इंटरेस्टेड है, बड़े प्लेयर को लग रहा है स्टॉक के प्रॉफिट रिजल्ट पॉजिटिव आ सकते हैं, ठीक है। तो ये फोकस कीजिएगा, स्टॉक की मोमेंटम मेरे हिसाब से 1 से 2 महीने के अंदर स्टार्ट हो सकती है।
तो मेंबर्स ये सभी स्टॉक यहाँ पे न्यूज की वजह से फोकस में रह सकते हैं। अब फटाफट कुछ व्यूअर्स के क्वेश्चन ले लेते हैं कि सर क्या अभी ये सभी स्टॉक को एवरेज करना चाहिए क्या? देखो मैंने आपको अभी पार्ट वन में यही बोला है और पार्ट टू के स्टार्टिंग में कि ये जो पुल बैक है नल्ला पुल बैक है, ठीक है। क्यों नल्ला है? क्योंकि एफआई की सेलिंग अभी भी है, एफआई ने सेलिंग की है अभी भी, और यहाँ पे जो यूएस है, ठीक है, वो ऑयल बैन करने वाला है, जो रशिया से हम लोग ऑयल खरीदते हैं उसको बैन करने वाला है। तो इसकी वजह से क्रूड ऑयल की प्राइसेस बढ़ेंगे और यहाँ पे इन्फ्लेशन बढ़ेगा। तो यहाँ पे जितने भी मार्जिन है कंपनियों के, ठीक है, मोस्ट ऑफ द कंपनी के मार्जिन इंपैक्ट हो सकते हैं ड्यू टू ट्रांसपोर्ट की प्राइस बढ़ने वाले हैं। ओके, तो मार्केट में अभी भी ये नल्ला पुल बैक है, आप कंसिडर कर सकते हैं। तो सर इसमें से कोई एवरेज करूं क्या? नहीं करना है। ओके, बिल्कुल भी एवरेज नहीं करना है। अगर करना है सिर्फ बैंकिंग स्टॉक को कुछ क्वांटिटी ऐड कर सकते हैं, लेकिन अभी ये सभी स्टॉक को एवरेज मत करना, ठीक है। एवरेज करना है, मैं आपको यहाँ पे पिंग कर दूंगा टेलीग्राम के अंदर, आप जाके ज्वाइन कर सकते हैं। डेफिनेटली थोड़े मैसेज आएंगे, लेकिन मैं आपको समझाने की कोशिश करूंगा कि आप स्टॉक में एवरेज कर सकते हैं, ठीक है। लेकिन कल भी पुल बैक आएगा मार्केट के अंदर, तो आपको यहाँ पे अभी एवरेज नहीं करना है, स्टॉक में थोड़ा वेट कीजिए। मेरे हिसाब से 16,500 क्रॉस करते हैं तो आप एवरेज कर सकते हैं। ओके, तब तक थोड़ा वेट कीजिए, मैं आपको अपडेट कर दूंगा। ओके, फिर कोई क्वेरी रह जाती मेंबर्स डेफिनेटली कमेंट कर सकते हैं, मैं आपको आंसर दूंगा। और एक आखिरी क्वेश्चन ले लेते हैं एसआरडी का स्टॉक। सर एसआरडी के अंदर क्या करना चाहिए? यहाँ पे एसआरडी का स्टॉक ले लेते हैं। मेंबर्स देखो, स्टॉक दो से तीन दिन से प्रॉफिट बुकिंग करा है। हम लोगों ने जब दिया था तब ये स्टॉक अगर 200 पे गया था उसमें 33% का प्रॉफिट था। मेरे हिसाब से आपको प्रॉफिट बुक कर लेना चाहिए अभी के लिए। ओके, टेम्पररी बेसिस पे अगर थोड़ी सी बल्क क्वांटिटी डाली है। एज अ डिस्क्लेमर मैंने 60% प्रॉफिट ऊपर के लेवल से थोड़ा बुक किया क्योंकि मेरी क्वांटिटी मिड थी, बहुत कम नहीं थी, बहुत ज़्यादा नहीं थी, मिड थी, मैंने प्रॉफिट बुक कर लिया है। जैसे ये स्टॉक 206 को क्रॉस करेगा मैं फिर से ऐड कर लूंगा। अभी के लिए आप प्रॉफिट बुक कर सकते हैं अगर बल्क में है, अगर बहुत छोटी क्वांटिटी है तो डेफिनेटली होल्ड करके आप भूल सकते हैं। ओके, और जिन लोगों ने कमेंट किया मेरे हिसाब से यहाँ पे थोड़ी मिड क्वांटिटी ली होगी तो आप डेफिनेटली प्रॉफिट बुक कर सकते हैं, प्रॉफिट में है तो। ओके, और अगर बात करें जाए इंडिया बुल्स हाउसिंग के बारे में, सर इंडिया बुल्स हाउसिंग में क्या करना चाहिए? मेंबर्स इसको भी एवरेज मत करना। India bulls housing almost bottom पे आ चुका है, 135, 130 का एक बॉटम है। स्टॉक में थोड़ा पेशेंस रखना है, मेरे हिसाब से एवरेज का मौका बहुत जल्द बनेगा। ओके, लेकिन जैसे ही मार्केट में सेंटिमेंट थोड़े से पॉजिटिव आ जाते हैं हम लोग यहाँ पे खरीदारी करना स्टार्ट कर लेंगे। क्लियर? ये ध्यान में रखना, स्टॉक को रेडी रखना, और मेरे हिसाब से इंडिया बुल्स हाउसिंग किसी के पास है तो एवरेज करने के लिए रेडी हो जाएगा।
ठीक है, तो चलिए यहाँ पे मेंबर्स मैंने सभी क्वेरी शॉर्ट आउट कर दिए, फिर कोई क्वेरी रह जाती है कमेंट कर सकते हैं। और व्हाट्सएप ग्रुप को ज्वाइन करना है, छोटी सी पेड मेंबरशिप है वो ले सकते हैं, या तो आप हमारी लिंक से Demat अकाउंट ओपन कर सकते हैं। मैंने आपको पूरी डिटेल यहाँ पे वीडियो के डिस्क्रिप्शन में या कमेंट में पिन कर दी होगी, जाके जरूर देखिएगा। Demat अकाउंट ओपन कीजिए जीरोधा के अंदर, Angel BROKING के अपस्टॉक्स के अंदर और यहाँ पे PayTM MONEY के अंदर अकाउंट ओपन कर सकते हैं। अकाउंट की क्लाइंट आईडी आ जाने पर हमको ईमेल कर सकते हैं, क्लाइंट आईडी का स्क्रीनशॉट हमको ईमेल कर सकते हैं। ओके, ईमेल आईडी मैंने आपको प्रोवाइड कर दी होगी कमेंट के अंदर। और अगर आपके पास Demat अकाउंट है आपके फैमिली मेंबर्स के, तो आप यहाँ पे छोटी सी पेड मेंबरशिप भी ले सकते हैं। ठीक है, मिलते हैं अगले वीडियो के अंदर, तब तक के लिए गुड बाय, जय हिंद।